हलो बच्चों आज हम पढ़ेंगे कक्षा नूवी के गणित विशे के ब्रीच कोर्स का कारेपत्रक 4 जो की परिमाप और शेत्रफल वाले भाग का अध्याय है और यह आपकी बुक के पेज नमबर बच्चों इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए तता गणित के आने वाले वीडियो देखने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे के आपको वीडियो की नौटिफिकिशन तुरंत मिल जाए और नववी और दस्वी के सारे इंपोर्टिन केशन भी मिलते तो चले बच्चो शुरू करते हैं पहला आकरती A का परिमाप B सी कही है तथा शेत्रफल 16 वर्गी कही है तो आकरती B का परिमाप और शेत्रफल कितना है सही विकल्प की पहचान कीजिए तो बच्चो इस तरह के कुश्चन हम लोग पहले कर चुके हैं इसके पहले वाले वीडियो में हमने इस तरह के प्रिश्न कर रखें जिसमें हमने परिमाप और शेत्रफल दोनों आकरतिया देखकर निकाला था तो यहाँ पर दे रखा, अब हम इसको समझ लेते हैं यहाँ पर दे रखा कि यह जो आकरती A के, A वाली इसका परिमाप बी सिकाई है तो बी सिकाई कैसे है बच्चों हमने परिमाप निकालाता है ना परिमाप मतलब इसकी चारो और की जो दूरी है ना चारो और की जो माप है वो इसका परिमाप होगा है ना बच्चों तो ये जो एक वर गई काई के लगबग होता है तो यह हम मान लेते कि यहां पर भी वर गई, एक वर गई कही माना हो, तो यह एक, है ना, यह चलो यहां से गिंते, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अटारा, उन्निस, बीस, तो कित्ता हो गया बच्चों इसका, बीस, तो यहां दे ही रखा, परिमा पीस ही कही है, ना, तो यहां पर एक वर गई कही के मान से ही है, तो यह बीस ही कही इसका परिमा पर और शेत्रफल 16 वर गई कही है, तो 16 कैसे हुआ, देखो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 तो 16 वर्गई का इसका शेत्रफल हो गया क्योंकि शेत्रफल में जो इसका पुरा शेत्र है वो आएगा है ना तो ये जो एक वर्ग है ये एक वर्गई का इका है तो इसका शेत्रफल कितना होगा बच्चो एक होगा इस तरह से कुल सोला डिब्बे हैं या सोला वर गए तो इनका शेत्रफल हो गया सोला वर गई कई ठीक है तो यह हमने समझ लिया है कि यह किसाधार पर निकाला है उसी प्रकार यहां दे रखा है कि आकरते बी का परिमाप और शेत्रफल कितना है सही विकल्प की पहचान करना हमें यहां विकल्प दे रखें चार देखो चार विकल्प दे रखें अबसद जिसमें परिमाप और शेत्रफल अलग-अलग दे रखें तो हमें इसका शेत्रफल और परिमाप निकालना और सही विकल्प की पहचान करना है तो सबसे पहले हम परिमाप निकाल लेते हैं ना बच्चो, तो चलो यहां से गिनना शुरू करते हैं ना, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, क्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठारा, उनिस, बीस, तो बच्चो परिमाप कितना आ आ गया है, बीस, है ना, बच्चो परिमाप कितना आ गया हमारे पास, बीस, ठीके, बीस परिमाप पर ला है कोई, यह रहे हैं पर बीस, बीस ही काई है ना, उसी प्रकार दीस का शेत्रफल देखेंगे तो कितना होगा बच्चो, यह एक जो वर्ग है, यह एक वर्ग ही काई तो अब हम ढूंड लेते हैं कि सही विकल्प में से कुन सा विकल्प सही होगा तो देखो यह रहा है यह सवाला परहिमा भी सिकाई और शेत्रफल सोला वर गई काई तो हम इस पे टिक लगा देंगे हैं तो यह हमारा उत्तर हो गया है अगला जो प्रश्न दे रखा है नीचे दी गई आकरतियों में सबसे बड़ा आयत बनाई है और उसका शेत्रफल लिखे तो हमें यहां पर सबसे बड़ा आयत बनाना है कि वो कौन सा हो सकता और उसका शेत्रफल हमें निकाल कर देखना है तो देखो बच्चों हम कौन सा बना सकते हैं एक तो यह दिख रहा हमें ब 8,21,18,9,5,20,4, बच् чего बनाएंगे, तो गतना हो जाएगा 40 थीक है, तो हम और किसी तरीके से भी बना के देख लेते हैं कि क्या इससरा भी मर्ला हो सकता है तो बच्चो दीखो, एक ये बनां के देख सकते हम यह बनाते तो कितना होगा शुत्रफल एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच का पाँच, पांच, पांच, दो, दस, पांच, पंद्रा, पांच, उगवीस, पच्चीस, तीस, और पेतिस तो इसमें तो और कम हो रहे हैं तो यह तो हमारे काम नहीं आएगा ठीक है, और कोई सा हो सकता बच्चो देखो, यहां से करके देखते हम यह तो करके देख लिया हमने, यह भी करके देख लिया तो और कोई बन सकता क्या देखो, यह वला देख लेते हैं, यह वला है न, यहां से फिर यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और इहर से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो यहाँ पे भी साथ है और यहाँ पे भी साथ है तो यह तो वर्क बन जाएगा बच्चों है ना आयत नहीं बनेगा तो हमें तो यही वाला लेना पड़ेगा यह वाला ही है ना तो इसका तो इसका कितना शेत्रफुल कितना आ रहा है? चालीस. ठीक है. एक ये भी था यहां पर. इतना बड़ा लेके देख लो, ये वला. तो यहां पर कितना होगा? एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आथ, नो, 9-9, 9-2, 8-9, 9-3, 9-4, 9-4, 9-4, 9-4, 9-4, 9-4, 9-4, 9-4 ही हो रहा है तो और कम होगा तो हमें चालीस वाले ही लेना पड़ेगा या तो ये ले लेंगे या फिर ये है ना दोनों में चालीस ही शेत्रफल आ रहा है ना बच्चो तो यहाँ पर सबसे बड़ा आयत मान लो हमने ये मान लिया है ये बना लिया है और इसका शेत्रफल कितना होगा चालीस वर्ग एकाई है ना बच्चो चालीस वर्ग एकाई इसका शेत्रफल होगा है ना चालीस वर्ग एकाई अब यहाँ पर देखो कौन सा शेत्रफल, सबसे बड़ा आयत कौन सा बन सकता है तो यहाँ में दिख रहा बच्चो देखो, एक तो यह बन सकता है, सबसे बड़ा यह वाला है ना, यदि यह बनाएंगे तो इसका शेत्रफल कितना निकलेगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, नो, कानो, नो, दुने, अट्रा, नो, त्या, 27, 27 वर्ग है, मतलब इसका जो शेत्र फले, 27 वर्ग, इकाई बनेगा है ना, और यदि हम ये वाला लेंगे तो, क्या ओर जादा बनेगा क्या, तो फिर ये लेंगे है ना, क् हमें तो बड़ा चाहिए, तो एक, दो, तीन, चार, चार का चार, चार दुनिया, चाते बड़ा, चार चुक सुला, चार पजीबीस, चार चुक चुविस, चार सतो, 28 है ना, 28 वर्ग ही कई हो जाएगा यहां पे, 28 वर्ग हो जाएगा तो, ये वाला आयत सबसे बड़ा अगला जो प्रशन है बच्चो, सेम के रुमाल की एक भुजा की लंबाई 25 सेंटी मिटर है ना, सेम का जो रुमाल है, उसकी एक भुजा की लंबाई, एक भुजा की लंबाई, देखो यह रुमाल का फोटो दे रखा है, एक भुजा की लंबाई कितनी है बच्चो, 25 सेंट मिटर है उसे रुमाल की चारो और लेस लगवानी है ना चारो तरफ लेस लगवानी है तो बता ही उसे कितनी लंबी लेस के आवशकता होगी तो बच्चा चारो और लेस लगानी है ना तो चारो और की दूरी वस्तों में ये क्या हो जाएगी उसकी परिमाप हो जाएगी है न तो चारो ओरलेस लगवानी है तो हम क्या करेंगे ये तो एक वर्ग है na सब बुझा बराबर है और ये पट्चीस सेंटिमेटर की एक बुझा इधर भी पट्चीस इधर भी पट्चीस इधर भी पट्चीस तो वर्ग का शेत्र फल बराबर हो जाता है 4 गुनित भुचा तो बराबर हो जाएगा 4 गुनित कितनी बच्चो ये 25 सेंटीमीटर की है 25 सेंटीमीटर की है थीक चार गुनित 25 तो 25 चोक 100 होगई गुना कर दिया हमने 100 100 सेंटीमीटर उसको लेश के आवशक्ता होगी कितनी चाहिएगी सो सेंटीमेटर लेस उसके आवश्यक्ता उसको होगी क्योंकि पचीस और पचीस पचास पचीस ते अपचीस तर पचीचो सो सेंटीमेटर वो लेस लाएगा तो चारोर लग जाएगी